दोस्तो बहरत और स्री लंका के वीच में पहला T20 मोकाबला मुंबई के मैदान पर को समय बाद स्टार्ट होने वाला है मगर दोस्तो ये मोकाबला अब 20-20 ओवर का नहीं, एक एक ओवर सोपर ओवर का खेला जाएगा आखिर कर गाईस आब भी चाहते हैं T20 सिरीज को स्री लंका के खिलाब भारत के टीम जीते को उस वीडियो को लाइक किजिए साथी साथ चैनल को सब्सक्राब करें बिल्कुल ना हूले दोस्तों अभी अभी भारत के टीम ने बांगलादेश की टीम को दो टेस्ट मैचाओं की सिरीज में दूल चटाई थी लेकिन दोस्तों आप आ रहिया है स्री लंका के खिलाब 3 T20 और 3 ODI मैचाओं की सिरीज का जबकि पहला T20 मोकाबला 3 जनवरी को खिला जाएगा तो वहीं दूसरा T20 मोकाबला 5 जनवरी को होगा जबकि आखरी और अंतिम मोकाबला राजकोट के मैदान पर 7 जनवरी वाले दिन खिला जाएगा लेकिन दोस्तो आज कुछ समय बाद भारत और स्री लंका के बीच में पहला T20 मोकाबला भारत के समय नुसार 7 जनवरी से मुंबई के मैदान पर स्टार्ट होने वाला है अगर दोस्तो आपको बता दें मुंबई के मैदान पर बैदर रिपूट का अनुसार बारिस के चांसेज बहुत ज़्यादा है अगर दोस्तो बारिस साथ वज़े तक रुकने का नाम नहीं लेती है तो इस मुकाबले को फाइनली दस वजे एक एक ओवार यानी सोपर ओवर का भी किया जा सकता है वैसे का इस आपने इंचो कमेंट बॉक्स में बताना अगर पहला टी-20 मुकाबला सोपर ओवर का खेला गया तो इसको कौनसी टीम जीतेगी